Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं गेहूं के आटे का बहुत ही ज़्यादा खस्ता और टेस्टी नाश्ता, जिसे आप महीनों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर ले। साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दे, ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सके। तो बिना किसी देरी के चलिए फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हम थोड़े से ड्राई मसाले को रोस्ट कर लेंगे, जिसके लिए हम लेंगे दो बड़े चम्मच के करीब धनिया। तो यहाँ पे मैंने खड़ी धनिया का इस्तेमाल किया है, आपके पास अगर धनिया पाउडर हो तो आप उसको भी हल्का सा रोस्ट कर सकते हैं। तो बस दो चम्मच के करीब हम इसमें डालेंगे खड़ी धनिया और इसके बाद एक चम्मच के करीब हम इसमें डालेंगे साबुत जीरा और इसके बाद इसी चम्मच से हम एक चम्मच के करीब डालेंगे सौंफ। तो सौंफ आपको थोड़ी सी मोटी क्वालिटी वाली लेनी है, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो अब इन सारे मसालों को हम अच्छे से रोस्ट करेंगे। तो तो मसाले आपको सेम चम्मच से लेने हैं, बस धनिया की क्वांटिटी आपको थोड़ी सी ज़्यादा रखनी है। तो देखिए एक से दो मिनट हो गए हैं और हमारे जो मसाले हैं वो बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं। तो मसालों को आपको बहुत ही मीडियम फ्लेम पर भूनना है जब तक कि इसमें बहुत ही अच्छी सी खुशबू नहीं आने लगती। तो मसाले हमारे भुनकर रेडी हो चुके हैं, तो इसे अब हम ठंडा होने देंगे और अब हम लेंगे इस तरह की नमकीन, तो इसे गठिया भी बोलते हैं। तो इसे अब हम एक मिक्सिंग जार में डालकर इसका एक फ़ाइन सा पाउडर तैयार कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड, इसे अब हम फटाफट से पीस लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारे मसाले भी काफ़ी अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। तो अब इसे हम इस तरह के छोटे वाले जार में डाल देंगे और इसे डालने के बाद हम इसमें थोड़े से स्पाइस और डालेंगे। सबसे पहले अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जितनी चीनी। तो इस नाश्ते में थोड़ी सी चीनी डालती है क्योंकि इस नाश्ते का जो टेस्ट होगा वो थोड़ा सा खट्टा मीठा होगा। इसके बाद हम इसमें थोड़ी सी स्पाइस के लिए डालेंगे चिली फ्लेक्स एक चौथाई चम्मच के जितना, और इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा कलर के लिए हल्दी पाउडर एक चौथाई चम्मच जितना ही हम इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा अमचूर पाउडर। तो तो फ्रेंड्स, अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी। तो यहाँ पर कसूरी मेथी का जो टेस्ट होगा वो बहुत ही अच्छा आता है नाश्ता, तो ज़रूर से डालिएगा। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जितना सफ़ेद तिल और थोड़ा सा ही हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच से थोड़ा सा कम काली मिर्च का पाउडर। इससे हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छी सी हीट आएगी और हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और आखिर में हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गर्म मसाला पाउडर और इन सभी चीज़ों को हम हल्का सा दरदरा पीसेंगे, बहुत ज़्यादा महीन नहीं करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मसाले को हमने अच्छे से पीस लिया है। तो कुछ इस तरह का दरदरा सा पाउडर आपको तैयार कर लेना है। तो इसे अब हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हींग। तो हींग हमारी डाइजेशन के लिए काफ़ी अच्छी होती है और नाश्ते में इसका टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है, तो इसलिए हम इसमें थोड़ी सी हींग डाल देंगे। इसके बाद हमने जो अपनी बेसन की गठिया का थोड़ा सा पाउडर बना के रखा था उसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे और इन दोनों ही चीज़ों को हम आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच के करीब कुकिंग ऑयल और कुकिंग ऑयल डालने के बाद आपको इसमें डालना है थोड़ा सा पानी। तो पानी इसलिए डालते हैं कि इसमें थोड़ी सी बाइंडिंग आ जाए और हमारा जो नाश्ता है वो थोड़ा सा बाइंड होने लगे। तो हल्का हल्का पानी डालकर आपको जितनी रिक्वायरमेंट हो उतना पानी डालकर इसे अच्छे से बाइंड कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर हमारी बाइंडिंग होने लगी है। तो इस तरह से आपको थोड़ा सा ध्यान से इसे अच्छे से बाइंड करने के लिए डालना है पानी। तो जैसे ही आपको लगे कि अच्छे से बाइंड होने लगा है तब आप अपनी पानी की क्वांटिटी को रोक सकते हैं, यानी कि इस तरह का कुछ थोड़ा सा दरदरा हमारा ये पाउडर बनकर तैयार होगा।
तो यहाँ पर अब इसके हम छोटे छोटे बॉल्स तैयार कर लेंगे। तो थोड़े से अमाउंट में हम इस तरह से मिक्सचर को उठाएँगे और हाथों से इसे प्रेस करते हुए इस तरह से अच्छे से बॉल की शेप में बना लेंगे। तो इसी तरह से अपनी सारी बॉल्स को हम रेडी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अब अपने नाश्ते के लिए हम आटा लगाएंगे। तो आटा लगाने के लिए हम लेंगे एक कप जितना गेहूं का आटा। आप चाहें तो इसे मैदे से भी बना सकते हैं। तो गेहूं के आटे को आपको पहले अच्छे से छान लेना है क्योंकि इसके अंदर थोड़ी सी गंदगी वगैरह होती है। तो चलिए फटाफट से अपने आटे को हम अच्छे से छान लेते हैं। तो एक बड़ा कप जितना गेहूं का आटा आपको लेना है, इससे हमारा जो नाश्ता होगा वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनेगा। तो देखिए आटे को हमने अच्छे से छान लिया है। तो अब इसमें हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच जितनी अजवाइन। अजवाइन को हाथों से इस तरह से क्रश करके डालेंगे, इससे इसका टेस्ट जो है नाश्ते में बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। इसके बाद हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और नमक डालने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। तो यहाँ पर ऑयल को हम इसलिए डालेंगे ताकि हमारा जो नाश्ता है वो बहुत ही ज़्यादा खस्ता और क्रिस्पी बने, तो इसलिए हम इसमें थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में ऑयल डालेंगे। अगर आप इसे खाने वाले चम्मच से मेज़र करें तो तकरीबन पाँच से छः चम्मच के करीब ऑयल डालना है। आप चाहें तो ऑयल की जगह पर यहाँ पर देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे हमारा जो नाश्ता होगा वो बहुत ही ज़्यादा खस्ता होगा। तो देखिए इस तरह से आप सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो अब धीरे धीरे करके हम इसमें पानी ऐड करेंगे और इसका हम स्मूथ आटा लगा के तैयार करेंगे। तो आटा आपको नॉर्मल रोटी के जैसा ही लगाना है, नॉर्मल रोटी से भी थोड़ा सा सॉफ्ट लगाना है क्योंकि इस आटे में बहुत ज़्यादा फोर्स नहीं लगाना है, बस आपको इसे बाइंड कर लेना है। और दो से तीन मिनट में हमारा जो आटा है वो लगकर तैयार हो जाता है और इसमें बहुत ज़्यादा पानी की क्वांटिटी भी नहीं लगती है। तो देखिए इस तरह का सॉफ्ट आटा आपको तैयार करना है। तो इसे आपको एक से दो मिनट के लिए अच्छे से मसल कर चिकना कर लेना है और इसे आपको बस पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ना है। उसके बाद आपको इससे फटाफट अपना नाश्ता बनाकर तैयार कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर हमारा आटा काफ़ी अच्छे से स्मूथ हो गया है। तो इसे अब हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ेंगे। उसके बाद हम इसे फटाफट से नाश्ता बनाने के लिए यूज़ कर लेंगे। तो फ्रेंड तकरीबन पाँच मिनट हो चुके हैं और हमारा जो आटा है वो काफ़ी अच्छे से स्मूथ हो गया है। तो इसे हम इस तरह से हाथ से और एक बार अच्छे से स्मूथ कर लेंगे। उसके बाद हम इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे। तो आपको इसकी मीडियम साइज़ की बॉल्स तैयार कर लेनी है और अपनी बॉल्स को अच्छे से चिकना कर लेना है। तो इस तरह से आप देखिए अच्छे से इसे चिकना करना है। तो इसी तरह से अपनी सारी लोइयों को हम बनाकर रेडी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स हमारी लोइयाँ बनकर तैयार हो चुकी है और हमारे मसाले की बॉल्स भी तैयार हो चुकी है। तो अब इस तरह से हम इसके अच्छे से कटोरी का शेप देंगे और जैसे हम आलू का पराठा या कचौड़ी फिल करते हैं सेम उसी तरह से आपको इसके अंदर इस तरह से एक मसाले की बॉल को रखना है। उसके बाद इस तरह से इसे अच्छे से आटे से कवर कर देना है और जितना एक्स्ट्रा आटा आपको लगे उसे आपको निकाल देना है और इसे आपको हाथों से अच्छे से स्मूथ कर लेना है। एकदम चिकनी सी बॉल तैयार करनी है। तो इस तरह से देखिए हमारा पहला नाश्ता बनकर रेडी हो गया है। इसी तरह से अपने बाकी बचे नाश्ते को भी हम बनाकर रेडी करेंगे। तो फ्रेंड्स हमने अपने सारे नाश्ते को अच्छे से बनाकर रेडी कर लिया है। तो अब इन्हें हम फ्राई कर लेंगे। तो फ्राई करने के लिए आपको तेल को बहुत ही हल्का गर्म करना है, बिल्कुल मीडियम फ्लेम रखनी है आपको अपने तेल की। और जैसे ही हल्का सा तेल गर्म हो जाएगा हम अपनी सारी नाश्ते को इसमें ऐड कर देंगे। गैस की फ्लेम आपको एकदम मीडियम रखनी है। मीडियम फ्लेम पर ही इस नाश्ते को कुक करेंगे ताकि हमारा जो नाश्ता है वो अंदर से कच्चा ना रहे। तो इस तरह से आपको इसे दो से तीन मिनट के लिए इसी तरह से रखना है, बिल्कुल भी टच नहीं करना है।
तो देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं और हमारा जो नाश्ता है वो काफ़ी अच्छे से कुक हो रहा है और ये फूल का थोड़ा सा डबल हो चुका है। तो इस तरह से हम कढ़ाई को हल्का सा हिला देंगे। अभी भी आपको इसको बिल्कुल भी टच नहीं करना है। जब आपको लगे कि एक साइड से अच्छे से क्रिस्पी हो गया है, थोड़ा सा कलर आ गया है, तभी आपको इसे चम्मच से टच करना है। एक साइड से अच्छे से क्रिस्पी हो जाता है और इसके ऊपर की जो सतह है वो थोड़ी सी टाइट हो जाती है, तब इसे हम जितनी बार चाहें उतनी बार चला सकते हैं। तो इस तरह से अलट पलट कर हम इसे दो से तीन मिनट के लिए और अच्छे से कुक करेंगे, जब तक कि हमारे नाश्ते में बहुत ही प्यारा सा कलर नहीं आ जाता। तो देखिए इस तरह से आपको इसे चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए और अच्छे से कुक कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड, हमारे नाश्ते में बहुत ही प्यारा सा कलर आ चुका है, ये काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं। तो अब फटाफट से इन्हें हम तेल से बाहर निकाल लेंगे और इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप चाहें तो इसे किसी भी चटनी, चाय या फिर ऐसे ही इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और हमें कॉमेंट में बताइएगा कि आपको हमारी आज की recipe कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।